नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं विशाल सिंह आप सभी को आपके अपने YouTube channel Singh mathematics पे स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे साथियों, आज मैं आप लोग के सामने उपस्थित हूं कि अर्थमेटिक के कुछ ऐसे फॉर्मूले जो आप न चाहते हुए भी सवाल सॉल्व करते समय उसको यूज करते हैं। फॉर्मूला दो प्रकार के, एक हम जो एकेडमिक लेवल पे पढ़ाई करते थे, जब आप स्कूलिंग लेवल पे पढ़ाई करते थे तो वहाँ पर हमारे सामने मजबूरियाँ होती थी कि हमें फॉर्मूले को लिख के दिखाना पड़ता था, तो हम ऐसा मानते थे कि ये फॉर्मूला एग्जिस्ट करता है। लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जब हम फॉर्मूला बोलते हैं तो बच्चे ऐसे देखते हैं जैसे लगता है कि कोई मैंने क्राइम कर दिया हो, क्या अरे अरे तुम फॉर्मूला की बात कर रहे हो हैं? लेकिन भाई सच्चाई तो यही है कि हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी सवाल लगाते हैं तो फॉर्मूला का यूज तो करते ही करते हैं। हाँ, ये बात अलग है कि हम उसको लिख नहीं रहे होते हैं, हम उसके लिखते नहीं हैं, मन में ही उस चीज़ को एग्जिस्टेंस बना लेते हैं, मन में ही वो की, उसकी एक अस्तित्व बना लेते हैं, तो हमें लगता है कि फॉर्मूला यूज नहीं हो रहा है। लेकिन मेरे प्यारे साथी, छोटे भाई, बड़े भाई, ऐसा नहीं है। तो मैं आपके सामने कुछ समराइज फॉर्म में फॉर्मूला लगाया हूं, आपके सामने हाजिर है, उनको हमें बस एक बार देखना है, याद नहीं करना है, देखना है। केवल जहां पर आपको याद करने वाली बात होगी, जिस पॉइंट को आपको हाईलाइट कर दूंगा कि ये चीज को आपको याद करना ही पड़ेगा, अन्यथा आप सवाल पे टैकल नहीं कर पाएंगे। और जिस चीज को केवल देखना रहेगा उसको मैं बोल दूंगा कि बस एक बार नजर के सामने इसको घुमा दो। जैसे मान लीजिए कि आप किसी भी पर्सनालिटीज को नहीं जानते हैं, ऐसे बहुत सारे पर्सनालिटीज हैं जिनको आप नहीं जानते होंगे, लेकिन अगर वही पर्सनालिटी बार-बार आपके न्यूज चैनल पे चलने लगे किसी भी कारण से बस, तो आपको वो पर्सनालिटी का नाम हमेशा के लिए क्या हो जाता है, मेमोरी में चला जाता है। जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल, रिया चक्रवर्ती को शायद बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, है ना, लेकिन मैं तो बहुत सारे लोग का क्या मैं ही ज़्यादा नहीं, नहीं जानता था, ठीक है, तो क्योंकि मैं ज़्यादा मूवी देखता नहीं हूँ तो मेरा उतना इंटरेस्ट है नहीं। लेकिन जब न्यूज़ चैनल पे आई तो जब भी न्यूज़ खोलते थे रिया चक्रवर्ती, रिया चक्रवर्ती, तो वो दिमाग में देखिए इतना डाउनलोड हो गया कि मैं आप रिया चक्रवर्ती का एग्जाम्पल लेके किसी चीज़ को बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो ये सेम आपके साथ भी हो सकता है कि जब आप किसी चीज़ को देखेंगे ना तो वो परमानेंट मेमोरी में आपके कॉन्शियस माइंड में चला जाएगा और उसका यूज हम कर सकते हैं। तो आप, मैं पहले बोल देता हूं कि इन फॉर्मूले को आप डायरेक्ट यूज लिखते नहीं हैं, लेकिन सवाल करते समय जरूर करते हैं। तो आइए बस हम एक बार ओवरव्यू मार लेते हैं और इसका यूज कब आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस लगेगा। सपोज करिए कि कल आपका कोई एग्जाम है, आप कोई भी एग्जाम दिख रहे हैं, अब आपके पास इतनी मोटी कॉपी होगी मैथमेटिक्स की, क्वांटम और एडवांस मिला दे तो इतना मोटा, अब उस सारे पॉइंट को आप पढ़ नहीं सकते हैं, लेकिन मैं क्या करूँगा, आज के क्लास में मेरा बहुत ज़्यादा प्रयास है कि बहुत सारे फॉर्मूला को मैंने कवर किया है, और भी जो बचे हैं रिमेनिंग टॉपिक उसके लिए भी मैं एक दो स्लॉट बना दूंगा। तो जब आप एग्जाम जिस दिन देने जाएंगे उसके रात में कुछ नहीं करना है, बस इन फॉर्मूले को एक बार नज़र से घुमा लेना है, एक बार बस आपको देख लेना है, याद नहीं करना है, बस एक बार सुन लेना है और आपको बस पेपर में जाना है। तो छोटे-छोटे जो बातें हैं ना वो आपको बस रिमाइंड होते चला जाएगा। एज अ मान के चलिए कि कैप्सूल टाइप का काम करेगा, है ना, जैसे होता है ना कि छोटा सा कैप्सूल है, इसको बस काम कर लो, तो हमें जो फॉर्मूला वॉर्मूला रिवाइज करने वाली बातें हैं वो। और रहा बात कंसेप्ट का, सवाल सॉल्व करने का तरीका, तो ये nothing happen in a single day. कोई भी काम, शुभ काम तो एक दिन में नहीं होता है। किसी को मर्डर करो एक दिन में हो जाएगा, है ना, लेकिन अच्छा काम करने के लिए कितने वर्षों लग जाते हैं, है ना। बुरा काम करने के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता है। किसी का आपको बिगाड़ना है, मर्डर कर दो, एक मिनट में हाईलाइट हो गया, लेकिन कोई अच्छा काम के हाईलाइट हो जाओ, बहुत बरसों लग जाते हैं। तो सेम है यहाँ पर भी बात है। तो आप लोगों से मैं यही बोलूंगा कि इसको कैप्सूल टाइप कर लीजिएगा, याद नहीं करना है, बस देखना है। जहां याद करना होगा मैं आपको हाईलाइट करूंगा। तो देखिए परसेंटेज में ये फॉर्मूला यूज होते हैं जिसे हम प्रोडक्ट कंसिस्टेंसी लॉ के हिसाब से पढ़ते हैं। क्या होता है ये, अभी हमारा ये सेशन नहीं है कि क्या होता है बताऊं, है ना। अभी कैप्सूल है तो इसको कैप्सूल टाइप कह लेंगे। जब हम परसेंटेज जहां पढ़ाते हैं वहां देख लीजिएगा, समझाया हूं क्या होता है। तो किसी भी आयत का क्षेत्रफल लंबाई और चौड़ाई के बराबर होता है। किसी भी आयत का क्षेत्रफल, area of a rectangle equals to length into breadth. Expenditure, कोई पूछे खर्चा, खर्चा जो होता है, खर्चा एक्सपेंडिचर होता है प्राइस, उस आर्टिकल्स की प्राइस, वस्तु की मूल्य गुणे खपत, खपत, खपत का मतलब कंजप्शन। तो क्या बोल सकते हैं, खर्चा, खर्चा का मान हो जाएगा प्राइस इंटू कंजप्शन। तो एक्सपेंडिचर क्या हो गया, प्राइस इंटू कंजप्शन। रेवेन्यू, कितना राजस्व की प्राप्ति हुई, आपकी सिनेमा हॉल है, दिन भर में कितनी कमाती है आपकी सिनेमा हॉल, तो कैसे पता चलेगा, प्राइस, प्राइस मतलब एक, एक टिकट की दाम इंटू सेल, कितने टिकट बिक रहा है, इस बात पर निर्भर करेगी आपकी कमाई सिनेमा हॉल की। तो रेवेन्यू प्राइस इंटू सेल, ठीक है, बस देखते चलिए सुनते चलिए, काम हो जाएगा सुनने से ही। अब यहां ध्यान से सुनिएगा, वर्क कार्य बराबर एफिशिएंसी इंटू टाइम, मतलब समय और कार्य क्षमता, कार्य दक्षता, कार्य कुशलता, सब एक ही नाम है। कार्य क्षमता, कार्य दक्षता, कार्य कुशलता, एफिशिएंसी, सब एक ही बात है। तो काम, समय और एफिशिएंसी को मल्टीप्लाई करेंगे तो काम निकलेगा। यहां से आप चाहें तो टाइम निकालना हो तो वर्क को एफिशिएंसी से भाग दे देंगे, एफिशिएंसी निकालना हो तो वर्क को टाइम से डिवाइड कर देंगे। ये काम आप लोग खुद से कर सकते हैं, ठीक है।
डिस्टेंस, दूरी बराबर स्पीड इंटू टाइम। इसको कैप्सूल टाइप के लीजिएगा, मैं सारा रिवाइज करवा देता हूँ। डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम, तो यहाँ से आप ये भी बता सकते हैं कि स्पीड हो जाएगा डिस्टेंस बटा टाइम, और यहाँ से आपका पूछ ले कोई कि टाइम क्या होगा तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। एक आदमी की प्रतिदिन की जो कमाई होती है ना, per day wages, per day wages का मतलब है कि प्रतिदिन की कमाई, प्रतिदिन की कमाई में अगर टोटल डेज, डेज मतलब बोलिए टाइम, टाइम वो चाहे आपको जो भी दिया हो, अगर किसी आदमी की एक दिन की कमाई में टाइम का मल्टीप्लाई कर दे तो वो उसका इनकम होता है। तीस से मल्टीप्लाई करोगे तो वो मंथली इनकम हो जाएगा, तीन सौ पैंसठ से मल्टीप्लाई कर लोगे तो ईयरली इनकम हो जाएगा। समझ आ रहा है बात? चलिए आगे की ओर मूव करते हैं। एक होता है ग्रॉस इनकम। ग्रॉस इनकम ये होता है, मान लीजिए कि आपकी कोई कंपनी है, ठीक है, और आपकी कंपनी चार करोड़ रुपया कमाती है टोटल, और उसमें से आप भारत सरकार, तो भारत सरकार तो चलाने के लिए कुछ ना कुछ आपसे पैसा लेगी, तो मान लो कि पचास लाख उसमें से आप दे दिए, ठीक है भाई, तो चार करोड़ में से पचास लाख आपने, या एक ही करोड़, सिंपल समझना, एक करोड़ टैक्स दे दिए, तो चार करोड़ आपकी टोटल कमाई हुई, एक करोड़ टैक्स दे दिए, तो आपके पास जो बचा वो नेट इनकम होता है। तो याद रखना ग्रॉस माइनस टैक्स बराबर नेट इनकम, ठीक है। अब अगर टैक्स का प्रतिशत निकालना हो, सवाल पूछे जाते हैं इस पे, जब मैं चैप्टर लूंगा तो देखिएगा, टैक्स परसेंट होता है टैक्स अपॉन ग्रॉस इनकम गुणे सौ, ठीक है भाई। और यहां से ग्रॉस इनकम क्या हो जाएगा, तो बोलेंगे नेट इनकम में अगर टैक्स जोड़ दें, यहां पर नेट इनकम में, यहां देखो नेट इनकम में, यहां है ना नेट इनकम, नेट इनकम में ये देखो नेट इनकम में अगर टैक्स जोड़ दोगे तो ये ग्रॉस इनकम निकल जाएगा, ठीक है भाई मेरे। चलो फटाफट अब देखना, प्रॉफिट एंड लॉस में एक रिलेशन बड़ा काम का है। <clears throat> जो जो जितना बहुत शॉर्ट फॉर्मूला है, बहुत कम कम बातें हैं, जितना यूज होता है उतनी ही मैं चर्चा किया, बाकी जो चीजें हैं वो कॉन्सेप्ट में और सॉल्व करते समय कैलकुलेशन के मेथड हैं, तो मेथड हम करते समय सीखेंगे। कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस का मतलब जिस दाम को जिस मूल्य पे खरीदते हैं किसी वस्तु को। एमआरपी, एमआरपी का हिंदी में मतलब समझो लिस्टेड प्राइस इंग्लिश में, और चिपकाया हुआ दाम, चिपकाया हुआ दाम मतलब आप अपने मन से कुछ भी दाम रख लेते हो। डिस्काउंट परसेंट, छूट देते हो, अपने अपने बोलते हो, अरे आप तो अपने हो, अपने ही बोल के लूट लेते हैं लोग, है ना, अपने हो अपने हो, और बोलते जाओ आप अपने हो, आपको बीस परसेंट डिस्काउंट देते हैं। तो ये डिस्काउंट और प्रॉफिट परसेंट याद रखना, सीपी और एमआरपी का जो बट्टे रेशियो होता है, सीपी अपॉन एमआरपी, जब कॉस्ट प्राइस की बात होगी तो यहाँ डिस्काउंट लगा देना सौ माइनस डिस्काउंट परसेंट, और जब एमआरपी की बात होगी तो प्रॉफिट लगा देना। इसी को रेशियो टर्म में लिख सकते हो, सीपी एमआरपी का रेशियो सौ माइनस डिस्काउंट परसेंट, सौ प्लस प्रॉफिट परसेंट, ठीक है भाई। चलिए मूव करते हैं। टाइम एंड वर्क के लिए मैंने चर्चा किया था, टाइम एंड वर्क के बारे में डिस्कशन हो गया है कि काम जो होता है वर्क बराबर काम बराबर टाइम इंटू इफिशियंसी, मतलब समय गुणे कार्यकुशलता। यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं, देखिए टाइम निकालने के लिए इफिशियंसी डिवाइड में चला गया, और अगर इफिशियंसी निकालना हो तो टाइम डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है भाई मेरे।
अब सुनना, वर्क एंड टाइम में ये वाला वैरायटी बड़ा पॉपुलर है ना, और अभी एमपीपीएससी के एग्जाम में जो क्वेश्चन आया है वो भी इसी वैरायटी पे आया था, ठीक है। जो लोग नहीं देखे एमपीपीएससी का एनालिसिस, जितने भी सवाल आए थे सब मैं करवाया हूँ, एक बार देख लीजिएगा। क्या होता है कि M one D one H one E one upon W one, M two D two H two E two upon W two. अभी क्या होता है समझो, कोई काम को बहुत सारे लोग मिलके करते हैं, दस आदमी बीस आदमी, कुछ दिन के लिए करते हैं, दो दिन चार दिन पाँच दिन, कुछ घंटे के लिए प्रतिदिन काम करते हैं, चार घंटे पाँच घंटे, और इनकी अलग औकात होती है, एफिशिएंसी अलग होती है, और ये किसी सर्टेन वर्क को कर रहे होते हैं। मान लो कि एक गड्ढा खुदना था, उसका एक बटा तीन हिस्सा कर लिए, तो थर्ड पार्ट में से वन पार्ट कर लिए, तो अभी भी थर्ड पार्ट में से दो पार्ट बचा हुआ है। तो इस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, उसे हम बोलते हैं आदमी, दिन, घंटे, क्षमता तथा कार्य पर बेस्ड क्वेश्चन। ठीक है भाई मेरे, चलो अब सुनना, जो वर्क डन होता है ना, इसको बोलते हैं कुल किया गया कार्य, कुल किया गया कार्य। आप जितना काम क-, क-, करोगे उतना, आप जितना काम करोगे उतनी ही आपको मजदूरी मिलेगी, मतलब कुल मजदूरी, कुल मजदूरी मतलब कोई आदमी जितना काम करेगा उसकी मजदूरी उतनी होगी। ये बहुत ही बेसिक और स्टैंडर्ड बात है, सीधी सी बात है, जितना काम करोगे उतनी ही मजदूरी मिलेगी। लेकिन आप जानते हो कि वर्क डन क्या होता है, किया गया काम क्या होता है? किया गया काम होता है time into efficiency, time into efficiency मतलब समय गुणे कार्य क्षमता, और ये होता है टोटल वेजेस के बराबर। मजदूरी को हम वेजेस बोलते हैं, ठीक है भाई। अब बताना कि जितने भी, जितने भी लौंडे काम कर रहे हैं सबने बराबर समय के लिए काम किया। मान लो कि कोई काम को तीन आदमी परफॉर्म कर रहे हैं ए बी सी, और सब दस दिन काम किया, मतलब सबने कोई एक निश्चित काम तक बराबर काम समय लिया, तो टाइम तो कांस्टेंट हो गया। अब जब टाइम ही हमारा बराबर हो गया तो डायरेक्ट बताना इफिशियंसी मतलब, इफिशियंसी मतलब इनकी औकात। सुनना भाई, इफिशियंसी निर्भर करेगा किस पे, वेजेस पे। तो आप एक चीज समझ लेना, बहुत सारे बच्चे के मन में क्या होता है जिनकी कंसेप्ट अच्छी नहीं रहती, वो समझ लेते हैं कि इफिशियंसी के रेशियो में ही हम पैसा को बांटते हैं। ना बाबा ना, ऐसा गलती मत करना। वो हम तब बोल रहे होते हैं जब इन तीनों का क्वेश्चंस में ऐसा बोल दे कि टाइम क्या है, बराबर है। समझना ध्यान से, टाइम अगर ये ऐसा क्वेश्चन में बोल देता है कि टाइम इन लोगों ने, कोई आदमी छोड़ नहीं रहा है काम को, मतलब शुरुआत किए और शुरुआत से लेके काम जब तक फिनिश हो रहा है तब तक वो बने हुए हैं साथ में, मतलब शुरू से लेके अंत तक उस कार्य को करने के लिए तीनों लगे हुए हैं, तब हम ऐसा बोल सकते हैं कि काम को करने में समय क्या लिए, सभी ने बराबर समय लिया है, है ना, शुरू से लेके अंत तक बने हुए हैं उसको काम को करने के लिए, तो उसमें बोल सकते हो कि जिस रेशियो में एफिशिएंसी होगा उसी रेशियो में हम उनको पैसे को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। समझ आया भाई मेरे? लेकिन कंसेप्ट ये होता है कि कोई आदमी जितना काम करेगा उसकी मजदूरी उतनी ही होती है। तो ये बहुत ही बेसिक बात था। अब एवरेज का एक बात समझ लीजिए।
एवरेज को हिंदी में औसत बोलते हैं या मीन भी बोल सकते हैं। मीन मतलब माध्य और ये एवरेज का मतलब औसत हो गया। इसको डिनोट करते हैं x raise to the power bar, x के पावर बार लगा दो, एक्स के पावर बार। क्या होता है? Sum of observation. Sum of observation का मतलब प्रेक्षणों का योग। आप जितने भी आंकड़े करोगे ना, मान लो कि अभी चल रहा है हमारा वैक्सीन चल रहा है, तो भारत सरकार ये सोचा कि कोवैक्सीन कितने कितने लोगों को लगा है, तो वो घर घर क्या करेगा, घर घर पर्यवेक्षण करेगा कि भैया इस फैमिली में इतने लोग हैं, कितने को कोवैक्सीन लगा है, है ना, कितने को कोविशील्ड लगा है। तो उसके लिए उसको एक आंकड़ा लिखाना पड़ेगा, उसको एक डेटा की एनालिसिस करनी पड़ेगी। तो सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशन, तो सारे आंकड़ों को वो ऐड करेगा और टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, कितने घर जाके उसने आंकड़े को लिया था, कितने घर जाके उस आंकड़ों को उसने प्राप्त किया, तो उससे डिवाइड करेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि एवरेज वैल्यू क्या होगी। ठीक है, अभी मैं बार बार बोल रहा हूँ, अभी जो आज का सेशन है हमारा, एक बार सारी चीज़ों को समराइज फॉर्म में आपके सामने रखना है, ताकि आप किसी बच्चे का कोई पेपर हो तो वो सुन सकता है, या आप मैथ की पेपर लगाने जा रहे हैं, क्वेश्चन करने जा रहे हैं, तो एक बार रिकैप कर लीजिए छोटी छोटी पॉइंट्स को। ठीक है, ये भाई यहाँ तक अगर आप अभी कोई चीज याद नहीं किए हो तो ठीक है, लेकिन अब जो बताऊंगा ना यहाँ से कुछ बातें आपको याद होना ही चाहिए, अन्यथा आप सवाल नहीं कर पाओगे। कहना है कि sum of first n consecutive natural number, प्रथम, हिंदी में बोल रहा हूं, प्रथम एन लगातार संख्या का, प्राकृतिक संख्या का योग क्या होगा? पता कि प्रथम एन मतलब लगातार प्राकृतिक संख्या का सम क्या होगा, याद रखना n into n plus one upon two. ठीक है भाई, n into n plus one upon two. अगर आपसे कोई पूछे कि औसत बता दो तो इसी को सम को डिवाइड दे देना एन से, तो n into n plus one upon two था, एन से डिवाइड दोगे तो एन एन कट जाएगा, तो n plus one by two लगा के आगे बढ़ जाना। ठीक है भाई मेरे, चलो अब ये फॉर्मूला याद होना बहुत जरूरी है, है ना। कहना कि sum of first n odd number, प्रथम एन विषम संख्या का योग क्या होगा। प्रथम एन, सुनना, प्रथम एन शुरुआत कहां से होती है विषम संख्या की, एक तीन पांच सात dash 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 two n minus one. ये टू एन माइनस वन क्यों दिख रहा है आपको पता है? एन की वैल्यू आप एक रखो, एन की वैल्यू वन रखोगे तो दो एक कम दो में से एक गया एक आ गया। एन की वैल्यू दो रखो तो दो दूनी चार माइनस एक देखो तीन आ गया। तो इसी तरह से ये सारा फॉर्मेट बना हुआ है। तो टू एन माइनस वन हमारा अंतिम पद होना चाहिए, तो ये sum of first n odd number का फॉर्मूला एन स्क्वायर लगा लेना। ठीक है, और एवरेज निकालना हो तो सम को संख्या से डिवाइड दे दो, क्योंकि हम अंत में कहाँ तक गए होंगे, एन बराबर एन लिए होंगे, तभी तो ये टू एन माइनस वन बना होगा। तो एन से डिवाइड दोगे तो ये एन हो जाएगा इसके क्या औसत। I hope clear होगा।
तो ये याद करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं हो पाए, केवल देखने से नहीं का बात बनेगा। Sum of first n even number, प्रथम एन, प्रथम एन सम संख्या का योग क्या होगा। अब शुरुआत से सम संख्या बोलो, क्या होता है सम संख्या की शुरुआत? दो चार छः आठ डैश डैश डैश, आखिरी इसकी होगी टू एन से। तो फॉर्मूला याद रखना n into n plus one. भाई मेरे याद होना चाहिए n into n plus one. औसत निकालना हो एन से भाग दोगे, एन एन कट जाएगा, एन प्लस वन, ठीक है। चलो मूव करते हैं आगे की ओर। कह रहा कि sum of square of first n natural number, कह रहा कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्या के वर्ग का योग क्या होगा। प्रथम एन, पहले एन प्राकृतिक संख्या के वर्ग मतलब स्क्वायर का सम क्या होगा। जैसे समझो एक का स्क्वायर प्राकृतिक मतलब एक से लेके कंजुगेटिव नंबर देना है जिसके बीच का डिफरेंस वन हो, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, एक स्क्वायर, दो स्क्वायर, तीन square, dash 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 n square. याद रखना, I hope याद होगा, n into n plus one, two n plus one upon six, ठीक है भाई, याद होना ही चाहिए, इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं। सवाल आएगा याद रहेगा जब भी बनेगा, नहीं तो कोई इसका उपाय नहीं है। Sum of square of first n odd number, one square, three square, five square, तो ये थोड़ा यूनिक है, आप लोग को नहीं पता होगा। Two n into two n plus one, two n minus one upon six. मतलब मेरे प्यारे भाइयों ध्यान से सुन लेना, ये वाला फॉर्मूला आप लोग थोड़ा सा कॉपी में लिख लेना ना, क्योंकि ये वाला फॉर्मूला जो है ना बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए ये वाला फॉर्मूला को जरूर सभी भाई मेरे कॉपी में लिखेंगे, ठीक है भाई। चलो आगे इसी तरह से एक फॉर्मूला और देखो, sum of square of first n even number, प्रथम एन सम संख्या के वर्ग का योग क्या होगा। सम संख्या शुरुआत दो से, दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छह का स्क्वायर, डैश डैश डैश, तो ये फॉर्मूला भी कॉपी में लिख लीजिएगा, नहीं मिलेगा। Four n into n plus one, two n plus one upon six, ठीक है। एकदम जुआ जुआ पे रटा होना चाहिए, जुआ पे रटा होना चाहिए, ऐसा याद करके रखो क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मान के चलता हूं आपको याद होगा। Sum of cube of first n natural number, प्रथम एन प्राकृतिक संख्या के घन, क्यूब को घन बोलते हैं, का योग क्या होगा। वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का cube, dash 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 n का क्यूब, तो n into n plus one upon two का होल स्क्वायर, ठीक है भाई। एक बार देख लो, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, चलो अब ध्यान से सुनना मेरी बातों को। हाँ यस, अब सिंपल इंटरेस्ट में कुछ फॉर्मूला मैं पहले बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा फॉर्मूला यूज नहीं करते हैं, लेकिन जो भी करते हैं उसको हम जो मन में कर रहे होते हैं वो सारा चीज को मैं यहाँ दिखा दिया हूँ, है ना। देखिए सिंपल इंटरेस्ट को साधारण ब्याज कहते हैं। एसआई सिंपल इंटरेस्ट होता है पी आर टी, पी मतलब प्रिंसिपल मूलधन, आर मतलब रेट दर, टी मतलब टाइम समय अपॉन हंड्रेड, एसआई बराबर P R T upon hundred, ठीक है। अब यहां से पी को नीचे लाओ तो एस I upon P बराबर R T upon hundred, S I upon hundred. अब ये नीचे जो हंड्रेड है इसको परसेंट लगा के रिप्लेस कर दो तो एस I upon P बराबर आर टी परसेंट, ठीक है भाई।
ये ए जो है ना, ये अमाउंट को बता रहा है। अमाउंट मतलब मिश्र धन। लास्ट में जो पैसा है वो और अमाउंट एस आई दोनों मिल के जो पैसा मिलता है उसको अमाउंट बोलते हैं। तो अमाउंट अपॉन प्रिंसिपल होता है hundred plus R T upon hundred. ठीक है भाई, अगर आपको किस्त वाला सवाल पूछ दे एस आई में, एस आई में, सी आई में नहीं, क्योंकि सी आई वाला बहुत लेंदी है, तो जब हम चैप्टर पढ़ेंगे तभी ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, तो एनुअल इंस्टॉलमेंट या इंस्टॉलमेंट या पेमेंट, आपसे कोई पूछे कि वार्षिक आय, किस्त या भुगतान बताओ, तो due debit into hundred upon hundred T plus R T into R T minus one upon two. ध्यान से सुनिएगा, ड्यू डेबिट का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए कि आप कुछ पैसे का किस्त बनवाते हैं, कि कुछ रुपया आपको डिपॉजिट करना है, उसका किस्त बनवाते हैं, तो मंथली जो पैसा डिटेक्ट होता है आपके अकाउंट से उसको हम ड्यू डेबिट बोलते हैं कि आपका मंथली इतना कटता है या वार्षिक इतना कटता है, तो इस चीज़ को हम ड्यू डेबिट बोलते हैं। ठीक है भाई मेरे, चलिए आगे की ओर मूव करते हैं। पार्टनरशिप में एक ही फॉर्मूला है और पूरा चैप्टर हम इसी पे कर लेते हैं सॉल्व। ठीक है, पार्टनरशिप में सिर्फ हमें निकालना रहता है कि प्रॉफिट शेयर रेशियो क्या है। ए पी एस आर का मतलब ये होता है प्रॉफिट शेयर रेशियो, ये प्रॉफिट शेयर रेशियो है। इसका मतलब कैपिटल आप जितना जितना पूंजी जो लगाता है पूंजी, और कुछ समय के लिए लगाता है। तो I hope समझ गए होंगे। जब आपसे प्रॉफिट शेयर रेशियो बोले ना कि पूंजी में गुणा कर देना रहता है समय का, तो हो जाता है, यहाँ से बात बन जाती। चलिए अब टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में थोड़ी सी ज़्यादा है as compare to other chapters, है ना, तो इसमें भी समझने का हम प्रयास करते हैं। टाइम स्पीड अब ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल भी एक स्लाइड है, बाकी जो हम चीज़ें हैं अगले क्लास में कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है डिस्कशन के लिए, तो बस इतना ही है, तीन चार स्लाइड और है, तो यहाँ से हम कंप्लीट कर लेते हैं। एक बार हो जाएगा तो बाकी जो चैप्टर बचेगा वो अगले स्लाइड में कर दूंगा। इसमें ये फ़ायदा रहेगा कि आप बहुत कम समय में सारे चीज़ें फॉर्मूले को रिकैप कर पाएंगे एक ही जगह पे। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में डिस्टेंस अगर कोई पूछे कि दूरी क्या होती है, तो दूरी को हम बोल देंगे कि चाल गुने समय होती है। क्या होता है? चाल गुने समय, स्पीड इंटू टाइम। अब डिस्टेंस किस में हो सकता है? किलोमीटर में हो सकता है या मीटर में हो सकता है। ठीक है, होने का तो और भी कुछ हो सकता है, प्रकाश वर्ष में लाइट ईयर में हो जाए, लेकिन आपकी गाड़ी लाइट ईयर में थोड़ी चलेगी, है ना। टाइम क्या कितना होता है भाई मेरे? टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। देखो यहीं से अगर आपको टाइम निकालना हो तो स्पीड नीचे आ जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अगर आप स्पीड निकालना चाहते हो तो डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाएगा। लेकिन टाइम याद रखना, टाइम जो पेपर में आता है क्वेश्चंस वो आवर्स हो सकते हैं, घंटे, मिनट हो सकता है, सेकंड हो सकता है। ठीक है, अब स्पीड की बात करते हैं, स्पीड की बात करते हैं, स्पीड हो जाता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड किसमें हो सकता है? किलोमीटर प्रति घंटे में हो सकता है, मतलब kilometre per hour, kilometre per minute भी हो सकता है कि है ना, इतने मिनट में इतना किलोमीटर, या मीटर पर सेकंड में हो सकता है। मीटर पर सेकंड छोटी यूनिट है। अब सुनिएगा, ये कन्वर्जन बहुत जरूरी है, स्पीड का कन्वर्जन आना चाहिए, ठीक है भाई। अगर किलोमीटर पर आवर से आपको मीटर पर सेकंड में जाना है, मतलब किलोमीटर प्रति घंटे से अगर आपको मीटर प्रति सेकंड में जाना है तो पाँच बटे अट्ठारह का मल्टीप्लाई करिएगा, पाँच बटे अट्ठारह का मल्टीप्लाई किसमें करिएगा? किलोमीटर प्रति घंटे में, तो पहुंच कहाँ जाइएगा? मीटर पर सेकंड में। और अगर मीटर पर सेकंड में अट्ठारह बट्टा पाँच का मल्टीप्लाई करिएगा तो कहाँ पर पहुंच जाइएगा? किलोमीटर पर आवर में। समझ आया कन्वर्जन? बस इतना बात दिमाग में रखना है। कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये चर्चा हम चैप्टर चलेगा तब करेंगे। अभी हमारे पास जितना रिस्ट्रिक्शन है उसी चीज जो कर रहे हैं उसी को समझेंगे। कह रहा कि कंडीशन ये है कि अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाए, तो जब डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाता है, आप खुद बताइए डी बराबर होता है एस टी, अगर आप इसी को कांस्टेंट कर दिए तो ये स्पीड और टाइम एक दूसरे के रेसिप्रोकल हो जाएंगे। मतलब जिस रेशियो में हमारा स्पीड बढ़ेगा या घटेगा उसी अपोजिट रेशियो में हमारा टाइम बढ़ेगा या घटेगा, ठीक है भाई। अगर स्पीड जिस रेशियो में बढ़ेगा टाइम उस रेशियो में घटेगा, स्पीड जिस रेशियो में घटेगा टाइम उस रेशियो में बढ़ेगा। I hope idea is clear. तो ये हम इंटरनल बात था, लेकिन थोड़ा सा डिस्कशन कर देंगे। अगर टाइम कांस्टेंट हो जाए तो समझ जाइए कि डिस्टेंस डायरेक्टली डिपेंड करता है स्पीड पे, तो जिस रेशियो में हमारा डिस्टेंस बढ़े या घटेगा उसी रेशियो में स्पीड भी बढ़ेगा या घटेगा। तो ये बहुत सिंपल सी बात है कि जो डिस्टेंस का रेशियो होगा वही स्पीड का रेशियो हो जाएगा, ठीक है, या जो स्पीड का रेशियो होगा वही डिस्टेंस का रेशियो होगा। अब समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर एक बात और था जो कि बहुत सिंपल था इसलिए मैं डिस्कस नहीं है। स्पीड कांस्टेंट, जब स्पीड कांस्टेंट हो तो डिस्टेंस टाइम के बराबर हो जाए, तो जो डिस्टेंस का रेशियो होगा वही हमारा टाइम का रेशियो हो जाएगा, ठीक है। तो मेन हो है पहला वाला, जब डिस्टेंस कांस्टेंट हो तो टाइम स्पीड उल्टा होते हैं, बाकी सब रेशियो सेम हो जाएगा। रिलेटिव कंसेप्ट को हम हिंदी में बोलते हैं सापेक्ष गति, सापेक्ष या अपेक्षित गति। जब दो बॉडी एक ही साथ एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं तो दोनों की स्पीड को घटा देते हैं। घटाते समय ये ध्यान रखना है कि बड़े स्पीड में से छोटे को घटाएंगे ताकि स्पीड कभी नेगेटिव नहीं आए, ठीक है, क्योंकि speed is a positive quantity. आप कभी ऐसे नहीं बोल सकते कि माइनस पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहे हैं, क्योंकि माइनस जब बोल रहे हैं तो आप चल ही नहीं रहे हैं, आप एक प्रकार के मरीज आदमी हैं, क्योंकि आगे मरीज नहीं है तो चलने वाला आदमी आगे क्यों चलता है। माइनस का मतलब आप पीछे की ओर भग रहे हैं, मतलब आपको कोई भगा के पीछे ले जा रहा है ना, तो माइनस में नेगेटिव की कभी स्पीड नहीं हो सकता है।
तो रिलेटिव स्पीड का मतलब हुआ कि दो वस्तु एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं तो दोनों की स्पीड को घटाएँगे, घटाते समय बड़े स्पीड में से छोटे को घटाएँगे। मतलब एक बॉडी तेज होगा, दूसरा स्लो होगा, कंपैरिजन हो रहा है, है ना। आप तेज हो लेकिन आपकी तुलना अगर किसी और से करेंगे तो हो सकता है कि अभी थोड़े से कम होंगे, पीछे होंगे, या आपकी तुलना अगर किसी और से हो सकता है आप उससे आगे होंगे। तो तुलना जब भी होगा तो ज़्यादा होगा, कम होगा, सिचुएशन बनती है। तो दो बॉडी एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, इसकी स्पीड u है, इसकी v है, तो मैंने दोनों को घटा दिया। मैं एक मान के चलता हूँ आर एस का मतलब रिलेटिव स्पीड कि u बड़ा है तो u में से v घटा दिया। जब डेटा आएगा तो हम बड़े में से छोटे को घटाएँगे। और जब एक दूसरे के अपोजिट मूव करेंगे, जब दो बॉडी एक दूसरे के अपोजिट मूव करेंगे तो दोनों की स्पीड को जोड़ते हैं, है ना। ये कंसेप्ट जो लिया गया है ना, ये भौतिक शास्त्र से लिया गया है, फिजिक्स। इसमें मैथ्स का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, हम डायरेक्ट इस कंसेप्ट को यूज करते हैं फिजिक्स से। तो ये v और ये u, ये u और ये v दोनों अपोजिट जा रहे हैं, मूवमेंट देखिए अपोजिट है, स्पीड जुड़ जाएगा। चलो अब देखना ध्यान से, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, इस पे बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से देख, लेकिन एक सिंपल एक भाषा में समझ जाइए, कभी आपको तंग नहीं करेगा। कभी भी ना सवाल बोले कि एक रेलगाड़ी ब्रिज को पार कर रहा है, तो आप ब्रिज ब्रिज भूल जाओ, आप ये समझो कि दोनों जो बॉडी है उनके पास कुछ ना कुछ लंबाई है। रेलगाड़ी भी है तो लंबाई होगा, और जिस ब्रिज को पार कर रहा है उसके पास भी अपनी एक लंबाई होगा। तो लंबाई जब भी दोनों की बॉडी के पास हो ना, तो चाहे वो मूवमेंट अपोजिट हो, सेम डायरेक्शन में हो, मत टेंशन लेना, दोनों की लंबाई को जोड़ लेना। तो ये जो निकलता है ना, टोटल डिस्टेंस आ जाएगा। क्या आ जाएगा? टोटल डिस्टेंस आ जाएगा, टोटल डिस्टेंस आ जाएगा। तो कुल दूरी कैसे निकलेगा? दोनों लंबाइयों को जोड़ दो। लेकिन ध्यान रखना कि कभी कोई रेलगाड़ी किसी आदमी को पार करे, किसी पेड़ को पार करे, है ना, तो ये पेड़ आदमी इस लंबाई के सामने, रेलगाड़ी की लंबाई के सामने बिल्कुल ना के बराबर इनकी लंबाई है। तो उस सिचुएशन में हम इनको नेग्लिजिबल मान लेते हैं, केवल हम लेंथ किसका कंसीडर करते हैं, रेलगाड़ी का। तो ध्यान रखिएगा, जब रेलगाड़ी किसी दो बॉडी को पार करे, कभी भी दो बॉडी अगर दोनों के पास कुछ लंबाई है तो ऐड होगी लंबाई, यही हमारा टोटल डिस्टेंस होगा। अगर किसी बॉडी के पास लंबाई है लेकिन जिसको पार कर रहा है उसके पास जो लंबाई है, थिकनेस, जैसे मान लो कि आदमी को पार कर रहा है रेलगाड़ी, तो आदमी की कितनी थिकनेस आप बताओ, हमारा ही कितना है? नहीं। अगर मान लो कि कोई आइडिया का प्रचार करने वाला मोटू है तो उसका भी कितना थिकनेस होगा रेलगाड़ी की लंबाई के सामने, ना के बराबर होगा। तो केवल हम कंसीडर रेलगाड़ी की लंबाई करेंगे। I hope idea clear हो गया हो। तो total distance L one plus L two यहाँ क्यों हुआ? क्योंकि जिस दोनों के पास लंबाई अपनी अपनी है तो L one plus L two. I hope idea is clear. Thank you so much मेरे प्यारे साथियों। अगर आपको बताई गई बातें अच्छी लगी हो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा और ये वीडियो को शेयर करिएगा मैक्सिमम आपसे जितना भी बन सके। और हम आगे की जो क्लासेस हैं, जो आगे की जो इसमें बातें और मुझे बतानी है, मैं एक और शूट कर दूंगा ताकि आप तक जितनी भी फॉर्मूला मुझे बचा है बताने के लिए वो भी मैं कर दूंगा। ठीक है, thank you so much.
आप लोग का रिस्पॉन्स का मैं इंतजार करूंगा कि कैसा लगा आपका ये कैप्सूल वाला पार्ट, ताकि ये उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि जब भी वो पेपर देने जाएंगे ना तो समरी फॉर्म में उनको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। Thank you so much, love you to all. Share जरूर करिएगा और लाइक कर दीजिएगा सेशन को।